नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की ताज़ा बड़ी खबरों में। दोस्तों आपको बता दें कि होम लोन क्या आपका बैंक ज़्यादा वसूल रहा है आपसे ज़्यादा ब्याज, तो तुरंत अपनाएं ये तरीका, कम हो जाएगी आपकी EMI। बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। तो साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि FD से डबल रिटर्न चाहे तो यहाँ लगाए पैसा, माला माल होने के साथ ही बुढ़ापा भी सिक्योर हो जाएगा। बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि लेट ट्रेनों के लिए अब नहीं करना होगा स्टेशन पर इंतजार, समय से पहले रेलवे आपको देगा सूचना। बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि केजरीवाल का सीएम योगी पर हमला, क्या आपके यहाँ पर स्कूलों की फोटो नहीं खींच सकते हैं? बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें पीएम मोदी आज करेंगे साल 2020 की आखिरी मन की बात, कृषि कानूनों पर कर सकते हैं बात, बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। और साथ ही दोस्तों आपको बता दिए फ्री में केवल आधार कार्ड के जरिए 2 मिनट में जारी हो जाएगा पैन कार्ड, ये तरीका अपनाए, बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें देश में सभी राज्यों में 90% से अधिक रिकवरी रेट, कोरोना से जल्द मिलेगी छूट, बताएंगे पूरी खबर विस्तार से। साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका लाइक और शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। तो चलिए दोस्तों जानते आज की तमाम और सभी बड़ी खबरों के बारे में। तो सबसे पहली बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है दोस्तों, आपको बता दें कि होम लोन क्या आपका बैंक आपसे ज़्यादा वसूल रहा है ब्याज, तो आपको बता दें कि अगर आप होम लोन के EMI का बोझ चुकाते चुकाते परेशान हो चुके तो और EMI को बोझ कम करना चाहते तो आपको एक रास्ता मिल जाए। आपको बता दें कि कुछ समय पहले तक है जी बैंक होम लोन पर जी 8-9% पर दे रहे थे, लेकिन अब है जी ज़्यादातर बैंकों में होम लोन है जी 7% के करीब है। वहीं आपको बता दें कि ऐसे में अगर आप अपना पुराना होम लोन दूसरे बैंक में शिफ्ट करना चाहते तो आपकी EMI का बोझ कम हो सकता है। हालांकि लोन शिफ्ट कब करना है जी इसकी थोड़ी सी प्लानिंग पहले ही करनी होती है। तो चलिए दोस्तों जानते अगली खबर के बारे में। दोस्तों आपको बता दें लेट ट्रेनों के लिए अब नहीं करना पड़ेगा स्टेशन पर इंतजार, आपको बता दें कि इस समय के कोरोना में रेलवे ट्रेनें अक्सर विलंब चल रही हैं। आपको बता दें कि जिससे यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि आपको बता दें कि ट्रेनों के परेशान समय से आज के जारी जानकारी नहीं मिलने के कारण आज के कई बार काफ़ी देर तक यात्री को प्लेटफॉर्म पर आज के बैठे रहने पड़ते हैं। आपको बता दें कि ऐसी परेशानी को बढ़ते हुए ध्यान रखा जाए तो उत्तर प्रदेश रेलवे ने विशेष कार्य योजना तैयार की है। आपको बता दें कि स्टेशनों पर आज की यात्री सुविधा बढ़ाई जाए। यदि ट्रेन 1 घंटे से ज़्यादा विलंब होगी तो यात्रियों को उसके मोबाइल नंबर पर इसकी जानकारी दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, जानते अगली खबर के बारे में। दोस्तों आपको बता दें कि केजरीवाल का सीएम योगी पर हमला। दोस्तों आपको बता दें कि शिक्षा व्यवस्था तथा स्कूलों में स्थिति को लेकर दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश की योगी सरकार पर लगातार हमला कर रहे हैं। आपको बता दें कि अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से एक ट्वीट के जरिए सवाल किया कि क्या आपकी सरकार से आदेश के जारी किया कि कोई भी व्यक्ति यूपी सरकार के स्कूलों में आपको बता दें कि फोटो नहीं खींच सकता है। वहीं आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आज शनिवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से सवाल करते हुए कहा कि क्या आप अगली बड़ी खबर के बारे में। दोस्तों आपको बता दें कि इस समय जो कोरोना वायरस के कहर ने इस वक्त जो पूरी दुनिया को परेशान कर रखा है। ऐसे में आपको बता दें कि जल्द से जल्द इसकी वैक्सीन आने का इंतजार किया जा रहा है। इसी सिलसिले से जो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने बड़ा दावा किया है कि सीएम योगी ने कहा कि 1 महीने में हमारे पास वैक्सीन आ जाएगी। दोस्तों आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि कोरोना के प्रबंधक नियंत्रण के प्रदेश पूरी तरह से सफल रहेगा। अब हम आपको बता दें कि अंतिम विजय पाने के करीब हैं, 1 माह में हमारे पास वैक्सीन आ जाएगी। वहीं आपको बता दें कि इस महामारी से अमेरिका में 8% मौतें, देश में अन्य विकसित राज्यों में इनकी संख्या 3 से 5% थी। उत्तर प्रदेश में कोरोना से होने वाली मौतों की संख्या मात्र 1.4% है। यदि कुछ सीनियर सिक्योरिटी के अपने कार्यों में लापरवाही नहीं बरती होती तो ये आंकड़ा 1% से भी नीचे रहता। हमारे प्रबंधक व नियंत्रण की WHO की सराहना की है। ये आपको बता दें कि इस समय के पूरे देश में कोरोना वायरस की महामारी का कहर जारी है। आपको बता दें कि कई देशों में आपको बता दें कि लगातार है कि मौतों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि हमारे देश भारत की बात करें तो दोस्तों आपको बता दें कि कोरोना के वायरस के होने के बाद जी मरीजों की ठीक होने की संख्या जो काफ़ी तेज रफ्तार से बढ़ रही है और 90% से भी ज़्यादा है मरीज ठीक हो चुके हैं। हालांकि आपको बता दें कि हमारे भारत में है कि मरने वालों की संख्या भी काफ़ी कम है, लेकिन आपको बता दें कि इस समय है कि कोरोना पे भी है कि भारत है कि आपको बता दें कि ज़्यादा से ज़्यादा है कि ब्रेक लगा चुका है। और आपको बता दें कि जब जिस तरीके से है कि बहुत ही जल्द है कि अब है कि कोरोना वैक्सीन आ जाएगी। और आपको बता दें कहीं जगहों पर है कि आपको बता दें कि कोरोना की वैक्सीन है कि। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस समय है कि भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर से भी एक महत्वपूर्ण है कि बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय सेना है जी इस समय है जी कि पीओके पर है जी पूरी तरीके से तैयार खड़ी है। वहीं आपको बता दें कि इस समय है कि भारतीय सेना के खेमे में है जी 4 फ्रांसीसी राफेल भी शामिल हो चुके हैं, जो कि दूर तक निशाना लगाकर है कि दुश्मन को उन्हीं के घर में घुसकर मार सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि इस समय है कि भारत भी बहुत ही मजबूत स्थिति में जब चाहे तब है कि दुश्मन को मुंह तोड़कर जवाब दे सकता है। दोस्तों आपको बता दें कि नए भारत को देखकर इस समय है कि पाकिस्तान के पसीने छूट चुके हैं। और आपको बता दें कि यह पाकिस्तान भी अब अच्छी तरीके से समझ चुका है कि ये आज का नया हिंदुस्तान है जो ये कभी भी पीओके पर अटैक कर सकता है। और दोस्तों आपको बता दें कि अब पीओके की जनता भी ये जान चुकी है कि आज नहीं तो कल है जो भारत है जो पीओके पर कभी भी बड़ा एक्शन ले सकता है। और आज नहीं तो कल है जी पीओके बहुत ही जल्द है जी भारत का हिस्सा होकर रहेगा। आपको बता दें कि गृह मंत्री और राजनाथ सिंह ने है जी कि कई बार कहा है कि अब बात होगी तो सिर्फ पीओके पर बात होगी। दोस्तों आपको बता दें कि भिखारी देश पाकिस्तान की तो हालत वैसे ही खराब हो चुकी है। वहां पर आपको बता दें कि बहुत ही ज़्यादा हालात खराब बने हुए हैं। वहां पर हर एक चीज़ की जो काफ़ी दर ऊपर निकल चुकी है। वहां पर है जो लोगों को खाने पीने के लाले पड़े हुए हैं। इस समय जो पाकिस्तान के हालात बहुत ही ज़्यादा खराब बने हुए हैं। दोस्तों आपको बता दिए जब आए तब है जी भारत है जी पीओके पर कभी भी बड़ा एक्शन ले सकता है। तो दोस्तों आपको बता दिए भारत और पाकिस्तान की रोजाना ताज़ा खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को अभी लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें और आप हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।